मैं जिंदा हूं सर जी, मैं सही सलामत हूं, मैं जीवित हूं और मेरा ही श्राद्ध बना रहे आप। क्या आपको मुझ पर यकीन नहीं कि मैं आपको छोड़कर इतनी जल्दी नहीं जाऊंगी? या यूं कहें कि सर जी जब आपको हार्ट अटैक आया था तो आपको बचाने के लिए मैं पहुंची थी, तो फिर भला आप मुझे क्यों नहीं समझ पा रहे हैं कि मैं आपके बिना नहीं जी पाऊंगी? या यूं कहें कि भाई मर भी नहीं पाऊंगी तो केवल और केवल आपके बिना। और क्या अनिरुद्ध तुम्हारा भरोसा इतना कमजोर है कि तुम्हें यह अतीत नहीं हो रहा, प्रतीत नहीं हो रहा है कि jhanak इस दुनिया में जिंदा है? बेशक ही दोस्तों इसी बात को गलत साबित करने के लिए jhanak अपने आप को रोक नहीं पाती है और इसके पहले कि अनिरुद्ध आश्रम में पहुंचे, आश्रम में पहुंचेगा जरूर अनिरुद्ध, लेकिन घूंघट में jhanak छिप जाएगी। लेकिन इसके बाद jhanak का जब श्राद्ध मनाया जा रहा होगा तो jhanak भी अपनी श्राद्ध में पहुंचेगी और यकीन मानिए अपनी श्राद्ध को, अपने अंतिम संस्कार के रीति रिवाजों को देखकर jhanak पूरी तरीके से हिल जाएगी। लेकिन दोस्तों यहां पे सबकी बैंड बजेगी, क्योंकि अब jhanak को समझ आ चुका है कि ये जो अर्शी और सृष्टि है, देखिए इनकी खुशी देखिए कि jhanak मर गई है, इस बात को लेकर, इस श्राद्ध को लेकर उनकी एक्साइटमेंट लेवल है कि चलो रीति रिवाज कैसे भी कुछ भी मनाया जाए, चलो हम आ गए हैं। और इसी के लिए पूरे बोस परिवार के सामने jhanak एक तरीके से शॉकिंग एंट्री भी देने वाली है। लेकिन इसके पहले कहानी बहुत कुछ घटित होने वाला है, जैसे कि कुलभूषण बृजभूषण का खुलासा, और रही बात दोस्तों अनिरुद्ध का आश्रम में आना, आश्रम में आकर अनिरुद्ध जिस तरीके से jhanak से बातें करेगा, लेकिन घूंघट में jhanak रहेगी, लेकिन बृजभूषण जैसे हूबहू दिखने वाले शख्स को लेकर अनिरुद्ध थोड़ा सा मैटर से, टॉपिक से भटक जाएगा। लेकिन कोई बात नहीं, इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी घटनाएं हैं जिससे अनिरुद्ध और jhanak का मिलन होने वाला है। लेकिन यदि आप लोग ये सोच रहे हैं कि भाई यदि इनका मिलन होगा तो अनिरुद्ध jhanak को कैसे नहीं पहचान पा रहा है, आइए यही जानते हैं कि अनिरुद्ध क्यों नहीं पहचान पा रहा है और jhanak ने ऐसा क्या बातें, ऐसी क्या बहाने बनाए कि अनिरुद्ध भला jhanak को ही नहीं पहचान पा रहा। और जब jhanak अपनी श्राद्ध में पहुंचेगी तो फिर भला श्राद्ध में वो सबकी बैंड कैसे बजाएगी। आइए जानते हैं सारे तमाम अपडेट्स को आज के इस खास रिपोर्ट में। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Times Of Media में, जहां पर मैं आपका अपना होस्ट वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो jhanak से जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं। जहां पर दोस्तों देखा जाए ना तो अब jhanak की कहानी में थोड़ा सा मुझे लगता है कि बोरियत आ चुका है, क्योंकि बहुत दिन हो गए jhanak और अनिरुद्ध एक दूसरे से मिले नहीं है और शो के टीआरपी में इजाफा तभी होता है जब jhanak और अनिरुद्ध एक साथ होते हैं। कहने को ये शो में दोनों लीड स्टार कास्ट हैं, लेकिन कहानी में ज्यादातर ये लोग एक दूसरे से दूर ही रहे। यही वो बात है जिसकी वजह से टीआरपी का गेम भी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे जा रहा है। बेशक ही मेकर्स को इस बात का ध्यान रखना चाहिए, ख्याल रखना चाहिए कि जो भी व्यूअर्स हैं वो सिर्फ jhanak और अनिरुद्ध को एक साथ देखना चाहते हैं, ना कि उन्हें अलग-अलग सेपरेट बेसिस पर। और कहाँ कहीं ना कहीं दोस्तों मेकर्स को ऐसा लगता है कि यदि इन दोनों को अलग रखा जाए तो इन दोनों को एक होने के लिए, मिलने के लिए, देखने के लिए व्यूअर्स इंतजार करेंगे। बेशक ही ये आपका जो ट्रिक है वो सही है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ज्यादा ही पेशेंस आप लोग करवाते हैं, या यूं कहें कि भाई कुछ ज्यादा ही स्ट्रेचिंग हो रहा है सीरियल की कहानी को, प्लॉटिंग को लेकर। और इसी के लिए दोस्तों इस स्ट्रेचिंग को, पूरी तरीके से इलास्टिसिटी को खत्म करने के लिए, वापस छोड़ने के लिए अनिरुद्ध और jhanak एक होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, अनिरुद्ध ना आश्रम में पहुंच चुका है, घूंघट में पहुंची है jhanak और उसी के सामने खड़ी है। लेकिन अनिरुद्ध को थोड़ा सा कुछ कुछ अजीब सा महसूस हो रहा है कि हाँ मेरे चारों तरफ jhanak है। उसे लग रहा है कि jhanak मर गई है तो उसके चारों तरफ घूम रही है, ऐसा अनिरुद्ध का मानना है। उसे लग रहा है कि jhanak मेरे इर्द गिर्द है, इसी वजह से वो सुख चैन के साथ सो नहीं पा रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, ये जो घूंघट में लड़की है ना, ये तुम्हारी jhanak ही है। भले ही इनका नाम आपको बताया गया नूतन, लेकिन ये नूतन नहीं बल्कि ये jhanak है। बेशक ये अनिरुद्ध को ये बात कैसे पता चलेगी, घूंघट में तो छुपी हुई है। लेकिन मेरा ये सवाल है कि भाई जिससे आप प्यार करते हो, क्या उसे घूंघट में छुपने के बाद भी क्या नहीं पहचान सकते हो? भाई यदि वो स्कार्फ बांध ले या पूरी तरीके से चुन्नी ढक ले, घूंघट डाल ले, चश्मा पहन ले, मेकअप कर ले, जिसे आप प्यार करते हो ना, उसे आप किसी भी हालत में पहचान जाओगे। तो भाई मेरा ये सवाल है कि जब अनिरुद्ध, अनिरुद्ध के सामने jhanak खड़ी है तो अनिरुद्ध क्यों नहीं पहचान पा रहा है? क्योंकि दोस्तों इसका पूरा जो भी श्रेय है ना, वो एक ही आदमी को जाता है और वो है ओल्ड यंग मैन बृजभूषण। ये जो बृजभूषण है ये असली है, मैं बात कर रहा हूँ का कुलभूषण की। और ये कुलभूषण की इमेज ने इतना नेगेटिविटी फैला कर रखा अपने बारे में कि भाई यहाँ पे हूबहू दिखने वाले शख्स यानी हमारे पंडित बृजभूषण जो कि असल में jhanak के पिता, इनको देखकर ना अनिरुद्ध ना हक्का बक्का रह जाता है कि भला ये कैसे हो गया, ये तो हूबहू बृजभूषण जैसे दिखते, यदि ये यहाँ पर है तो हमारी jhanak तो यहाँ नहीं होगी। इसी बात की श्योरिटी के साथ ना अनिरुद्ध ना वहां से चले जाता है। लेकिन jhanak को इस बारे में पता चल जाता है कि अब अनिरुद्ध क्या करने वाला, श्राद्ध मनाने वाला है, अंतिम संस्कार के रीति रिवाज करने वाला है। और jhanak इन रीति रिवाज को देखना चाहती है ताकि उसे ये समझ में आए कि उसे कौन चाहता है और कौन उसके पीठ पीछे क्या सोचता है। बेशक ही मुझे नहीं लगता है कि jhanak को ये चीजें करनी चाहिए, क्योंकि jhanak तुम्हें सारी चीजें पता है कि घर में बोस हाउस में तुम्हें कौन सपोर्ट करता है, जैसे छोटोन हो गया और अप्पू के मम्मी पापा हो गया और भाई अनिरुद्ध हो गया, बस इनके अलावा शायद तुम्हें इस घर में कोई पसंद करता नहीं है। ठम्मी की बात करें तो भाई वो भी पसंद नहीं करती है, और भाई कोई कोई नहीं, लिटरली बताऊं तो कोई तुम्हें पसंद नहीं करता। तो तुम अपने श्राद्ध में पहुंचकर अपने ही दिल को और कष्ट और पीड़ा क्यों दे रही हो मेरी jhanak? यही तो सवाल है। यदि तुम अपने दिल को और कष्ट देना चाहती हो या तुम्हें दर्द देते देते तुम्हें दर्द लेने का जो शौक है वो यदि ज्यादा हो रहा है तो हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि बीते कुछ दिनों से jhanak तुम ये जो कर रही हो ना, चीजें अलग ही जा रही हैं। भाई पहले तुम्हारे साथ हादसा हुआ, करियर में आगे बढ़ने की नौबत आती है तो तुम कहीं और चल जाती हो। और मेरा सवाल है दोस्तों, करियर से याद आया कि आदित्य कपूर साहब कहाँ हैं? कुछ दिनों से आदित्य साहब को दिखाया ही नहीं जा रहा है। भाई शो में आदित्य कपूर ने कुछ ही दिनों पहले कहा था कि जब तक jhanak को इंसाफ नहीं दिलाऊंगा मैं, तब तक मैं कहीं नहीं जाऊंगा। और भाई इंसाफ दिलाने की रेस में एक या दो एपिसोड में आदित्य कपूर दिखे, उसके बाद आदित्य कपूर कहां चले गए? आदित्य, क्या आपने हार मान लिया या यूं कहें कि मेकर्स को अनिरुद्ध के अलावा किसी और को दिखाने में कोई दिलचस्पी नहीं है कि अनिरुद्ध ही सिर्फ jhanak के बारे में सोचेगा। भाई कहीं ना कहीं अनिरुद्ध मतलब आदित्य के फैंस को थोड़ा बहुत तो डिसअपॉइंट होगा ना कि भाई अचानक से आदित्य को गायब कर दिया गया, कहानी में आदित्य की एंट्री नहीं हुई है, तो कहीं ना कहीं ये सोचने वाली बात है। कोई नहीं सोचने वाली बात है तो बहुत सारी है कि भाई श्राद्ध में jhanak पहुंचेगी, jhanak देखेगी कि उसके बढ़िया सी तस्वीर लगी है बोस हाउस में, मरणोपरांत कम से कम उसे वो सम्मान मिल रहा है जो जीते जी कभी नहीं मिला। और हमारे समाज की यही तो फितरत है भाई, सम्मान दिया जाता है, मर जाता है, अरे बहुत भला इंसान था वगैरह, और जब जिंदा रहता भाई वो ऐसा करता है वैसा करता है। यही तो सच्चाई है और इसी सच्चाई को jhanak अपने सामने एक्सपीरियंस कर पा रही है। बहुत कम लोगों को मौका मिलता है कि जीवित रहते हुए मरणोपरांत उनके साथ क्या होगा ये चीजें देखने का, और बेशक ही मरणोपरांत शायद चीजें अलग हो जाए, ये भी हो सकती है। फिलहाल दोस्तों jhanak यहाँ आई है तो jhanak सृष्टि और अर्शी की बैंड बजाने आई है। हालांकि सृष्टि तो अरेस्टेड है, अभी फिलहाल गिरफ्तारी में चल रही है, लॉकअप में है, लॉकअप में नहीं बल्कि इंट्रोगेशन किया जा रहा है, लेकिन जल्द ही सृष्टि के खिलाफ जो सबूत है ना तेजस की आने की, वो सबूत खुद jhanak ही बताएगी। क्योंकि jhanak को जब इतना सब कुछ याद आ गया तो jhanak इस बारे में बात क्यों नहीं कर रही है कि आखिरकार उसे किसने धक्का दिया था। क्योंकि भाई jhanak को तो ये पता था कि वो जिस कार में बैठी थी उस कार को ड्राइव करने वाला आदमी कोई और नहीं बल्कि तेजस है। तो ऐसे में jhanak तेजस के बारे में बातचीत क्यों नहीं कर रही है? वो तेजस के बारे में बातचीत करे या फिर तेजस को सीधा सीधा पॉइंट आउट करके वापस आके अपने लिए इंसाफ की लड़ाई क्यों नहीं लड़ती है? क्योंकि उसके साथ जो घटना घटी है वो तो सीधे आके बता सकती है, वो तो विक्टिम है और उसकी बात तो पूरी तरीके से सुनी जाएगी। तो फिर भला केस को लंबा चौड़ा खींच कर अपने पिता की कहानी में वापस एंट्री करना, मुझे लगता है कि मेकर्स ना एक कड़ी को पीछे छोड़ना चाहते हैं कि jhanak के साथ सृष्टि ने जो किया था, जिसको किया, उस चीज को क्या ये लोग पीछे छोड़ना चाहते हैं, क्या इस चीज को ये लोग भुलाना चाहते हैं? ये भी बहुत बड़ा सवाल है। ऐसे में आने वाली कहानी को लेकर और इस वीडियो को लेकर आपकी कोई भी ओपिनियन हो तो कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। दोस्तों ये थी आज आपके पसंदीदा शो jhanak से जुड़ी एक और बड़ी अपडेट, जहां पर मैं आपका अपना होस्ट वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो jhanak से जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर जल्द ही दोस्तों आप सभी के सामने होऊंगा हाजिर। तब तक आप सभी को टाटा, गुड बाय, जय हिंद, जय भारत और देखते रहे jhanak को स्टार प्लस पर और any time Disney plus Hotstar पर, और पाते रहे दोस्तों इसके सारे अपडेट्स को Times Of Media पर। Bye bye, take care.